हेलो बच्चों, CUET 2024 कब होने वाला है, कब आपका CUET एग्जाम होगा, कितना दिन आपके पास है, CUET एग्जाम की शेड्यूल कब है, कितना टाइम आपको मिलेगा एग्जाम की तैयारी करने के लिए, अभी आपके पास कितना टाइम बाकी है और कौन से वो तीन स्टेप्स है जिसको अगर आप फॉलो करते हो तो आपका CUET 2024 में टॉप स्कोर आएगा एंड आप भारत के टॉप यूनिवर्सिटी या फिर कॉलेज में एडमिशन ले पाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन भाई अगर तुम इस चैनल पर पहली बार आए हो ना तो मैं बता दूं कि मैं तुमको गारंटी देता हूं, अगर तुम मेरे गाइडेंस के अंदर रहे या फिर जितने भी अदर बड़े बड़े चैनल या क्रिएटर तुम देखते हो तो तुमको इस बार CUET 2024 में टॉप स्कोर लाने से कोई भी नहीं रोक सकता, कोई भी नहीं। ये जो तुम्हारा पड़ोसी तुम्हारे ऊपर मजाक उड़ाता है ना, कल को यही तुम्हारे नीचे जी सर जी सर करेगा, याद रखना इस बात की, समझ गए? तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और मेरी बात सुनो। शेड्यूल अगर आप बात करो CUET 2024 की तो बहुत सिंपल आई है। अभी रिसेंटली अपडेट जो आया है इसमें यह बोला गया है कि आपका CUET 2024 फिफ्टींथ ऑफ मई से लेकर थर्टी फर्स्ट ऑफ मई तक कंडक्ट करा दिया जाएगा। इतना जल्दी फिफ्टींथ ऑफ मई से थर्टी फर्स्ट ऑफ मई तक, मतलब आपके पास महज 15 से 16 दिन के अंदर आपका एग्जाम खत्म। जी हां, खत्म हो जाएगा। और अगर आप गैप के हिसाब से गिनो कि आपको कितना गैप मिलेगा पर एग्जाम के बीच में, इसकी कोई भी गारंटी नहीं है, कोई भी गारंटी नहीं है। मैं आपको यह बात एकदम ऑनेस्टली बता रहा हूं कि अगर मैं CUET एग्जाम की डेट की बात करूं ना तो कोई भी गैप नहीं हो सकता। हो सकता है कि आपका एग्जाम पहला, आपने चार पेपर दिया हो, पहला एग्जाम आपका 15 को हो, दूसरा एग्जाम आपका 18 को हो, तीसरा एग्जाम 24 को हो एंड चौथा एग्जाम 30 को, कुछ भी हो सकता है। या फिर यह भी हो सकता है पहला 15, 16, 17, 18 खत्म, इस तरीके से भी हो सकता है। तो इसके ऊपर कोई भी गारंटी नहीं होता है। हर बच्चे का अलग अलग दिन एग्जाम हो सकता है। अगर आपका आज इंग्लिश का एग्जाम है तो हो सकता है आपके दोस्त का इंग्लिश का एग्जाम 4 दिन बाद हो। तो इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट वाली रूल नहीं है कि सबका एक ही दिन पेपर होगा, ऐसा कोई भी जरूरी नहीं है। तो कितना टाइम है ये आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हो, ठीक है। अब अगर हम बात करें CUET एग्जाम की एप्लीकेशन फॉर्म कब आएगी, रजिस्ट्रेशन कब शुरू होने वाली है, तो रजिस्ट्रेशन भैया आप लगा लो कि फरवरी के स्टार्टिंग में आपकी रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगी। फर्स्ट वीक या फिर सेकंड वीक में ही आपका रजिस्ट्रेशन चालू हो जाएगा, आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा एंड वो एक महीना आपके पास समय रहेगा, आप रजिस्टर कर पाओगे। एंड वो बार बार खुलेगा, बंद होगा, बहुत सी चीज होगा, तो उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना, आप चैनल पर बने रहो, मैं अपडेट कर दूंगा, ठीक है, जब भी आएगा। अब अगर हम बात करें कि CUET 2024 के लिए आपके पास अभी से कितना टाइम है, अभी से, तो अभी कौन सा महीना चल रहा है, अभी अगर आप लगा लो तो अक्टूबर स्टार्ट हुआ है, तो पूरा अक्टूबर है, पूरा नवंबर है, दिसंबर है, जनवरी है, फरवरी है, मार्च है, अप्रैल है, तो आपके पास इतना दिन बाकी है, मई का 15 दिन भी बाकी है, तो अप्रॉक्सीमेटली 6 से 7 महीना आपके पास इजीली बाकी है। 6 महीना लगा लो अगर कोई बंदा ये वीडियो लेट से देख रहा है। क्या 6 महीने में CUET एग्जाम निकाला जा सकता है? बिल्कुल निकाला जा सकता है। क्या 6 महीने में CUET में 100 परसेंटाइल लाया जा सकता है? बिल्कुल लाया जा सकता है। लेकिन लाना कैसे है ये समझो। ये ये तीन स्टेप मैं जो पहले आपको बोला ये जानना तुम्हारे लिए बहुत जरूरी है, नहीं तो तुम्हें नहीं आ पाएगा। हंड्रेड हंड्रेड परसेंटाइल तो दूर की बात है, नब्बे परसेंटाइल भी तुम नहीं आ पाओगे। एंड बात परसेंटाइल को भी हटा दो ना तो तुम्हारा नॉमिनल स्कोर भी उतना नहीं आ पाएगा। नॉमिनल स्कोर क्या है, परसेंटाइल क्या है, हर एक चीज आगे देखेंगे।
बेसिक सा चीज समझो, मतलब जो मैं बोलना चाह रहा हूं कि अगर तुम बोर्ड एग्जाम में 95% भी क्यों ना ले आओ, 100% भी क्यों ना ले आओ, तब भी गारंटी नहीं है कि तुम्हें कोई दिल्ली यूनिवर्सिटी का नॉर्थ कैंपस का टॉप कॉलेज मिल जाएगा। तुम्हारा सेंट स्टीफन, मिरांडा हाउस, किरोड़ीमल, हिंदू, किसी में भी एडमिशन हो जाएगा, ऐसा कोई भी जरूरी नहीं है। मैं तुम्हें यह बात लिख के दे रहा हूं। लेकिन अगर तुम CUET एग्जाम में टॉप स्कोर करते हो, अच्छा स्कोर लाते हो और तुम्हारा ट्वेल्थ में खराब स्कोर ही क्यों ना हो, तो भी तुम्हारा भारत के टॉप कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा। ठीक है, अब CUET में टॉप स्कोर करने के लिए तीन स्टेप को आपको फॉलो करना है। ठीक है, पहला जो स्टेप है वो ये है कि आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर को अच्छा से सॉल्व करना है। अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर को नहीं सॉल्व किया तो इसका सबसे बड़ा ब्लंडर मिस्टेक ये होगा कि आपको एग्जाम के डिफिकल्टी लेवल का पता ही नहीं चलेगा कि एग्जाम किस स्तर का होने वाला है। आप हवा में तीर चलाओगे, इसका मान लो हो सकता है एग्जाम का लेवल यहां पे और आप पढ़ाई इस, इस लेवल पे कर रहे हो, या फिर हो सकता है एग्जाम का लेवल इधर हो और आप पढ़ाई बहुत ऊपर का कर रहे हो। तो ऊपर नीचे बैलेंस करने के लिए आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को देखने पड़ेंगे, आपको समझना पड़ेगा कि इससे पहले जो एग्जाम हुआ है उसमें किस लेवल का एग्जाम में क्वेश्चन आता है और आप अभी किस स्तर पर तैयारी कर रहे हो। तो इसके लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बनाना बहुत जरूरी है। सेकंड नंबर उपाय मैं अभी आपको बता रहा हूं वो ये है कि आपको ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा sample paper, mock test, test series लगाना है। भाई अगर तुम ये चीजें नहीं लगाओगे ना, मैं लिख के दे रहा हूं, तुम्हारा एग्जाम नहीं निकल पाएगा। Sample paper, mock test, test series मैं क्यों बोल रहा हूं, मजाक से हटके मैं क्यों बोल रहा हूं, मैं इसीलिए बोल रहा हूं बिकॉज जब तक तुम सैंपल पेपर, मॉक टेस्ट नहीं लगाओगे तुम CUET एग्जाम देने के लायक नहीं होगे। मैं सच बता रहा हूं, तुम्हें एक गधा कंसीडर किया जाएगा। यह बहुत ही हार्श रियलिटी में बोल रहा हूं, ठीक है, मजाक से हटके। अगर तुम्हें CUET में टॉप करना है तो तुम्हें ज्यादा से ज्यादा मॉक टेस्ट, ज्यादा से ज्यादा टेस्ट सीरीज, ज्यादा से ज्यादा सैंपल पेपर्स, ये सब लगाना ही पड़ेगा एनी हाउ. और अगर ये चीज तुम ऑनलाइन करते हो ना कंप्यूटर के ऊपर तो ज्यादा बेटर है। ये चीजें तुम मार्केट से डेढ़ सौ रुपए की बुक खरीद के भी लगा सकते हो, लेकिन CUET एग्जाम जो है ना वो तुम्हारा कंप्यूटर पे होगा, सीबीटी बेस्ड मोड होगा, मतलब आपको सेंटर पे जाके देना पड़ेगा, कंप्यूटर पे जाके देना पड़ेगा। तो उस केस में अगर आपका कंप्यूटर पे हाथ नहीं बैठा है, अगर आप कंप्यूटर से बिल्कुल वाकिफ नहीं हो, अगर आपको पता नहीं है ऑनलाइन कैसे देते हैं, तो इस केस में आपका स्कोर बहुत कम जाएगा, मजाक से हटके। लेकिन अगर आप ऑनलाइन देने में सक्षम हो जाते हो तो डेफिनेटली, डेफिनेटली आप CUET में तगड़ा स्कोर कर पाओगे, मजाक से हटके, सच बता रहा हूं मैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि आपको अभी से जाकर के ऑनलाइन एग्जाम देना है, ऑनलाइन टेस्ट देना है। अब बहुत सारी वेबसाइट है, अब मैं किसी का भी प्रमोशन नहीं करूंगा क्योंकि इसके ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो लाऊंगा, लेकिन अभी के लिए आप मार्केट से सौ डेढ़ सौ की बुक खरीदो, प्रैक्टिस करो, जब एग्जाम नजदीक आएगा तब ऑनलाइन देना, ठीक है, लेकिन ऑनलाइन जरूरी है। और तीसरा सबसे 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट कि भाई तुमको एनसीईआरटी को चाट जाना है। जब मैं बात कर रहा हूं चाट जाना है, मतलब जीव से नहीं, मतलब दिमाग से। इस तरीके से एनसीईआरटी के कंसेप्ट को तुम्हें रटना है, समझना है, कंसेप्ट को अपने दिमाग में उतारना है कि एग्जाम में उससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आ जाए तुम एग्जाम में फोड़ के रख दोगे। समझ गए? एनसीईआरटी ही क्यों? क्योंकि एनटीए जो तुम्हारी एग्जाम कंडक्ट कराएगी CUET, वो खुद अपने ऑफिशियल नोटिफिकेशन में यह कही है कि जितने भी क्वेश्चंस होंगे डोमेन के वो एनसीईआरटी पे बेस्ड होंगे, और वो भी क्लास ट्वेल्थ वाला, बस इलेवेंथ वाला भी नहीं, सिर्फ और सिर्फ क्लास ट्वेल्थ वाला। और बात करें इंग्लिश और जनरल टेस्ट का क्या करें सर, उसमें तो डोमेन नहीं है, उसमें तो एनसीईआरटी नहीं है, तो उसके लिए मैं एक डेडिकेटेड वीडियो लाऊंगा और पूरी स्ट्रैटेजी लाऊंगा। अगर आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट कर दो, मैं बता दूंगा। अभी के लिए इतना ही जान लो, इनफ है तुम्हारे लिए। एंड डोंट वरी, इस बार तुम अपने माँ बाप का नाम रोशन करने वाले हो, चाहे कोई भी कुछ भी बोल लेना, उसके मुंह पे बोलना चुप, हम तो स्कोर फोड़ेंगे, बात खत्म। कोई भी कुछ भी बोले, घंटा फर्क नहीं पड़ता है, चुपचाप पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ, और जब नंबर आएगा ना तब हल्ला करियो, जितना करना है, समझ गए। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, thank you so much for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में, love you, tata, bye bye.